तो देखिए हम आप लोगों के बीच आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर सेवन और एट, ये लिखिए। और इसके पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स तक सॉल्व कर चुके हैं फर्स्ट एंड सेकेंड पार्ट में। अभी ये आपके एक्सरसाइज 6.2 का पार्ट नंबर थ्री हम आप लोगों के सामने लेके आए हैं और इसमें टोटल फोर क्वेश्चन हम लोगों को सॉल्व करना, क्वेश्चन नंबर सेवन, एट, नाइन एंड टेन। तो आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे, देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए ऑलरेडी हमने यहाँ पे राइट कर रखा है। क्वेश्चन क्या है, using theorem 6.1 prove that a line drawn through the midpoint of one side of a triangle parallel to another side bisect the third side. ठीक है ना। तो इसमें आपको देखिए किस बात का ध्यान रखना है, इसमें आपको थ्योरम 6.1 जो कि बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम है उसी चीज का यूज करना है। ठीक है ना, इसको यूज प्रूव करने के लिए। अब देखिए यहाँ पे क्या दिया है कि मान लो ए बी सी ट्रायंगल है और पी और क्यू पॉइंट है जहाँ जो ए बी और ए सी को काटते हैं, ये लाइन एल हो गया। तो वही हमने लिखा consider the given figure in which line L, ये लाइन एल है, drawn through the mid point, ये देखिए मिड पॉइंट पी है, मिड पॉइंट क्यू है, of line segment A B and line segment A C, ठीक है ना, लाइन सेगमेंट। अब इसका जो है मतलब क्या हुआ कि अगर ये मिड पॉइंट है, ठीक है ना, तो अब यहाँ पे आपको प्रूफ क्या करना है, आपको प्रूफ करना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कि जो one side of triangle parallel to another side है वो क्या कर रहा है, इन दोनों को बाइसेक्ट कर रहा है। मतलब दिया हुआ है कि बी पी क्यू जो है ये पैरेलल है किसके, बी सी के। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तो यही क्लियर हो रहा है। देखिए mid point of one side of triangle parallel to another side bisect the third side, ये मिड पॉइंट हो गया और ये पैरेलल लाइन हो गई। आपको ये प्रूव करना है कि ये बाइसेक्ट कर रहे हैं, ये Q equal to Q C, ठीक है ना। तो अब आप देखिए by using, by using basic proportionality theorem we obtain, वो क्या मिला, A P upon P B, A P upon P B ये इक्वल टू हो जाएगा A Q upon Q C की, यही है ना। अगर ये लाइन इसके पैरेलल हुआ तो इसका इसका रेशियो इसके इसके रेशियो के इक्वल होगा, यही तो थ्योरम 6.1 है। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 1 हो गया आपका, ठीक है ना। अब इसमें देखिए यहाँ पे है कि P is mid point, P is mid point, since P is mid point of A B, hence क्या हो जाएगा, जो ए पी इक्वल टू हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, पी बी के हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि ए पी अपान पी बी दोनों का रेशियो क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, वन इज टू वन। अगर ये 1 है तो ये भी लेंथ 1 ही हो जाएगा, दोनों इक्वल है, ठीक है ना। तो ये आ जाएगा रेशियो वन अपान वन। और अगर ऐसा है, इसका वैल्यू इक्वेशन नंबर 1 में रख दिया जाए, पुटिंग वैल्यू इन इक्वेशन 1, तो देखो ए पी अपान बी पी की जगह वन अपान वन लिख दिया गया, तो ए क्यू अपान क्यू सी के इक्वल हो गया, क्योंकि बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम तो यही कहता है। यानी अगर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया जाए तो ए क्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्यू सी हो जाएगा, ठीक है। A Q equal to Q C का मतलब क्या हुआ, ए क्यू अगर क्यू सी के बराबर है तो ये तो प्रूफ हो ही जाता है कि क्यू ए सी का मिड पॉइंट है। It means Q is mid point of A C, ठीक है ना। तो ये बाइसेक्ट कर रहा है, अगर मिड पॉइंट है तो mid point by, hence it is bisecting, hence it is bisecting AC, ठीक है। बस यही हम लोग को प्रूव करना था। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 8 भी देख लेते हैं। को यहाँ पे थ्योरम 6.2 यानी कन्वर्ज ऑफ 6.1 बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम का। Prove that the line joining the mid point of any two side of a triangle is parallel to. यहाँ पे दोनों मिड पॉइंट दिया हुआ, आपको पैरेलल प्रूव करना है, ठीक है ना। तो देखिए सोल्यूशन में हमने क्या किया है, ए बी सी एक ट्रायंगल ले लिया है, ठीक है ना, और पी क्यू जो लाइन है ये P और Q, P A B का और Q A C का मिड पॉइंट है, ठीक है ना, इसको हमने ज्वाइन किया हुआ है। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब दैट इज जो ए पी होगा ये पी बी के बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये मिड पॉइंट है, एंड ए क्यू जो होगा इसकी वैल्यू क्यू सी के बराबर होगा। जब मिड पॉइंट है तो ये वैल्यू ये वैल्यू सेम होगा, A P equal to P B, A Q equal to Q C, ठीक है। It can be observe that, लिखो it can be observe that क्या है, A P अपान पी बी करते हैं, अगर A P अपान पी बी अगर करते हैं दोनों इक्वल है रेशियो तो वन इस टू वन का हो जाएगा। इसी तरह A Q upon Q C भी करते हैं तो इसका भी रेशियो वन अपान वन हो जाएगा, क्योंकि दोनों लेंथ में इक्वल है तो रेशियो तो वन इस टू वन का आएगा। तो हेंस अगर देखा जाए तो ये और ये दोनों इक्वल है तो A P upon P B will be equal to A Q upon Q C होगा। तो यहाँ पे अगर 6.2 थ्योरम का यूज किया जाए, by using converge of, by using converge of theorem BPT, basic proportional theorem, या 6.2 लिख सकते हैं, ठीक है ना, थ्योरम नंबर 6.2 ही तो कन्वर्ज ऑफ थ्योरम बीपीटी है। तो वी ऑब्टेन, इस हिसाब से क्या कहता है ये थ्योरम, ये थ्योरम कहता है कि अगर रेशियो एक P upon P B equal to A Q upon Q C है तो इसका मतलब पी क्यू जो हो जाएगा वो पैरेलल हो जाएगा बी सी के, ठीक है ना, P Q parallel B C हो जाएगा। हेंस प्रूव्ड, हेंस यही तो हमको प्रूव करना था। देखिए क्या कह रहा था कि using theorem prove that the line joining the mid point and two side of triangle each parallel, ये इसके पैरेलल यानी पी क्यू बी सी के पैरेलल, वही प्रूव करना था, हमने प्रूव कर दिया। तो देखिए बच्चों ये दोनों क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, एक बार ध्यान से इसको रिवाइज कर लीजिए। फिर आते हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 और 10 पे। ओके बच्चों, तो देखिए बच्चों, question number 9, A B C D is a trapezium in which A B is parallel to D C and its diagonal intersect each other at point O. Now show that AO upon BO equal to CO upon DO. ये आपको सॉल्व करना है। क्वेश्चन नंबर 9 NCERT बुक में आपका दिया हुआ है, एक्सरसाइज 6.2 का। तो देखिए पह-, सबसे पहले हम कंसीडर कर लिए ए बी सी डी, हमने क्या बना लिया, एक पैरेललोग्राम बना लिया, अ, trapezium, not parallelogram, A B C D एक ट्रेपीजियम बना लिया। और यहाँ पे ए बी जो है वो सी डी के पैरेलल ऑलरेडी है, ठीक है ना। और हमने एक और लाइन, ठीक है ना, draw a line E F, E F through point O, through point O, ये पॉइंट ओ से होके ई एफ एक लाइन हमने खींचा, सच दैट, इस तरह से खींचा, सच दैट क्या हो गया, E F will be parallel to C D, यानी ये एफ जो है सी डी के पैरेलल हो, ठीक है ना। अब देखिए इन Triangle A D C देखते हैं, इन Triangle A D C, ये Triangle है ए डी सी, इस Triangle में अगर देखा जाए तो क्या दिख रहा है, ई ओ जो होगा, ई ओ पैरेलल हो जाएगा सी डी के, ई ओ पैरेलल सी डी हो जाएगा। अच्छा, ऐसा अगर होता है, ठीक है ना, तो यूजिंग अगर बेसिक प्रोपोर्शनल थ्योरम अगर यूज करें, अगर ये इसके पैरेलल है इस Triangle में, using basic proportionality theorem we obtain, हमको क्या मिल गया, A E upon E D, A E upon E D, this will be equal to A O upon O C या सी ओ जो भी लिख लीजिए, ठीक है ना। ये मिल गया आपका क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है। अब Triangle A B D, ये ए बी डी, ठीक है ना, इन Triangle A B D अगर देखेंगे तो जो ओ ई है पैरेलल ए बी के भी है, ये पैरेलल इसके भी है, क्योंकि ये दोनों लाइनें पैरेलल हैं। ओ ई पैरेलल हो जाएगा ए बी, ठीक है ना।
और अगर ऐसा होता है तो फिर वही using BPT, using basic proportionality theorem we obtain, क्या मिल गया, देखिए ये हो जाएगा, उधर से अगर देखेंगे हम तो E D upon E A equal to क्या हो जाएगा, D O upon O B, ठीक है, E D upon A equal to D O upon B O, यानी this upon this equal to this upon this, क्योंकि अगर उल्टा करके इसको देखेंगे अपोजिट साइड से तो ये इसके पैरेलल है, तो इसका इसका रेशियो इसके इसके रेशियो के इक्वल होगा, ठीक है। अब इसी को थोड़ा रेसिप्रोकल कर देते हैं, क्योंकि यहाँ ए ई अपान ई डी है तो उसी फॉर्म में इसको भी लाते हैं, ठीक है ना। इसको ए ई अपान रेसिप्रोकल करेंगे इधर का तो इधर वाला भी रेसिप्रोकल हो जाएगा, रेशियो है चूंकि, ठीक है ना। तो इक्वेशन नंबर 2 मिल गया। अब इस तरह से देखिए इक्वेशन 1 और 2 का यूज अगर हमने किया, ठीक है ना, फ्रॉम इक्वेशन 1 एंड 2, तो क्या मिलेगा, यहाँ पे देखिए common A E upon E D दोनों में कॉमन है, तो A O upon C O equal to B O upon D O, A O upon C O equal to B O upon D O. अच्छा, आपको क्या प्रूव करना है, A O upon B O equal to C O upon D O को प्रूव करना है, तो आप कर सकते हैं। ये देखिए ये बी ओ उठा के यहाँ रख दीजिए, आएगा ना, ऊपर है तो इधर आएगा नीचे, और इस सी ओ को उठा के इधर रख दीजिए, सी ओ अपान, ऐसा आप कर सकते हैं, ठीक है ना। इंटरचेंज कर दीजिए बी ओ और सी ओ को। तो इस तरह से हमारा जो कंडीशन था A O upon B O equal to C O upon D O का, ये यहाँ पे प्रूव्ड हो जा रहा है बच्चों, ठीक है ना। अब आज आप पहुंचे हम लोग इस एक्सरसाइज 6.2 के क्वेश्चन नंबर 10 पे, और ये क्वेश्चन नंबर 10 आपके 6.2 का लास्ट क्वेश्चन भी है। देखते हैं the diagonals of a quadrilateral A B C D intersect each other at point O such that A O upon B O equal to C O upon D O, then show that A B C D is a trapezium. तो देखिए कंसीडर करिए, हमने एक फिगर यहाँ बना रखा है, इसी का सोल्यूशन हम करते हैं पहले। तो कंसीडर करिए कि ए बी सी डी क्या है, वो फिगर है, क्वाड्रिलेटरल बोल रहा है ना। Let, let us consider A B C D is the given figure. मान लिया ए बी सी डी ही वो फिगर है, ठीक है ना। और क्या करना है, and draw a line, and draw a line O E parallel किसके खींचना है, ए बी के। ये जो लाइन हमने खींचा है इसके पैरेलल, ठीक है ना। अब देखिए पहले Triangle ए बी डी की बात करते हैं। ये पॉइंट का नाम थोड़ा सही कर लीजिए, ए बी सी इधर हो जाएगा और डी इधर हो जाएगा, ठीक है ना। तो in Triangle A B D, इस Triangle में देखेंगे ए बी डी में तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे ओ ई जो पैरेलल है ए बी के है, O E parallel A B, by construction ये हम लोगों ने देखा है, कंस्ट्रक्शन ही ऐसा किया हमने कि पैरेलल लाइन हो, ठीक है। तो अब ये बीपीटी का यूज करते हैं, using basic proportionality theorem we obtain, क्या मिला हम लोग को, अगर ऐसा है कि ओ ई पैरेलल ए बी के, तो ए बी डी में देखेंगे तो आपको मिल जाएगा A E upon E D, A E upon E D equal to क्या हो जाएगा, बी ओ अपान ओ डी के, ठीक है बच्चों। A E upon E D, B O upon O D लिख लीजिए, डी ओ लिख लीजिए, बात एक ही है, ठीक है ना। इसको इक्वेशन नंबर 1 हमने कर दिया, A upon E D equal to B O upon D O. अच्छा दिया भी है, देखिए यहाँ पे कुछ दिया है, however, however it is given that, क्या दिया हुआ है ये देखिए ना, A O upon B O equal to C O upon D O, ये तो दिया ही है इक्वेशन नंबर 2, ठीक है ना। तो अगर A O upon B O equal to C O upon D O दिया हुआ है और यहाँ पे क्या दिया है, इसको थोड़ा सा आप चेंज करिए, इसमें इस फॉर्म में ले आइए, किस फॉर्म में, देखिए A O upon C O equal to B O upon D O. हाँ ठीक है, इसको यहाँ लाते हैं, इसको यहाँ लाते हैं, तो ये हो जाएगा आर, इंटरचेंज कर दीजिए ना सी ओ और बी ओ को, A O upon C O equal to B O upon, इसका पर्पस क्या था, यहाँ B O upon D O है तो हमको यहाँ पे भी बी ओ इधर ला दे तो बी ओ अपान डी ओ यहाँ और यहाँ क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा, ठीक है ना। तो अगर इस तरह से कॉमन है बी ओ डी ओ, तो इक्वेशन वन और टू का यूज करके हम क्या निकाल सकते हैं, from equation one and two हमको क्या मिल गया, देखिए बी ओ डी ओ यहाँ भी है, बी ओ डी ओ है, तो ये मिल गया A E upon E D equal to A O upon C O मिलेगा, A E upon E D equal to A O upon C O. Clear है बच्चों। अब देखिए अगर ऐसा है A O upon A O upon C O equal to A E upon E D, इसका मतलब अगर हम कन्वर्ज ऑफ बीपीटी का यूज करेंगे by using converse of basic proportionality theorem, तो क्या हो जाएगा, इसका मतलब जो ईओ है अगर इसका इसका रेशियो इसके इसके रेशियो के बराबर हो जाता है तो ईओ पैरेलल हो जाएगा किसके, सी डी के, और ऑलरेडी ईओ पैरेलल है, ईओ या ओई पैरेलल है ए बी के, ठीक है ना। तो इस तरह से हमको मिल जाएगा, ये देखिए ईओ पैरेलल ईओ ओई एक ही है, तो A B parallel EO parallel C D, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं ए बी पैरेलल हो गया सी डी के। अगर ऐसा हो जाता है A B parallel C D है तो इसका मतलब ये जो फिगर वो क्या है, यह ट्रेपीजियम है, प्रूव हो गया। Hence it is proved A B C D is a trapezium. Trapezium की खासियत क्या है कि कोई भी एक साइड, जैसे ए बी और सी डी पैरेलल अगर हो गया तो ये फिगर ट्रेपीजियम प्रूव हो जाता है, वही हमने प्रूव कर दिया है। तो बच्चों देखिए इस तरह से हमने एक्सरसाइज 6.2 के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर दिए हैं। अब जल्द ही हम आप लोग के सामने नेक्स्ट एक्सरसाइज लेके आ रहे हैं, तब तक आप देखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए।